और आइए अब आपको सीधे लिए चलते हैं जयपुर, जहां पर इस समय भारतीय जनता पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। तो इस समय पूर्व सांसद रामकुमार इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल हैं। ओंकार सिंह लखावत बीजेपी के वरिष्ठ नेता, भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता पदाधिकारी इस समय पत्रकारों से रूबरू हो रहे हैं। चुनाव प्रभारी विनय सहस्त्रबुद्धे की ये प्रेस वार्ता इस समय आप सीधी तस्वीर इस प्रेस वार्ता की देख पा रहे हैं।
बीजेपी उसको प्रोपेगेंडा बना रही है, क्योंकि दलितों के लिए कहा था कि दलितों का उनका पिछड़ों का उनका हक मिलना चाहिए।
यानी उनका पूरा स्टेटमेंट कल टाइम्स ऑफ इंडिया में और कई समाचार पत्रों में आया है, वेबसाइट पर उपलब्ध है। उसमें स्पष्ट तरीके से लिखा है कि इनके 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 लिए काम करना चाहिए और माइनॉरिटीज विशेष रूप में मुसलमान, ऐसा शब्द प्रयोग है। तो मैं मानता हूं कि अभी दो हज़ार छह के बाद अभी कितने बीस साल होने को आए, फिर भी उन्होंने उसको खारिज तो किया नहीं, विड्रॉ तो किया नहीं।
Sir P M sir P M Modi के दो सर स्पेसिफिक स्टेटमेंट्स आए सर। पहला था कि redistribution of wealth to Muslims, comma people with more children, comma and infiltrators. एक और स्टेटमेंट आया है कि if Congress will voted to power, they will confiscate the ornaments of mothers and sisters, including gold, silver and mangalsutra. Sir, इसको एट्रीब्यूट किया गया कि ये मैनिफेस्टो का पार्ट है कांग्रेस का, लेकिन सर स्पेसिफिक स्पेसिफिकली मैनिफेस्टो में तो कहीं मिला नहीं। इसमें सर क्या सोर्स हो सकता है कि ये जो specific statement repeatedly P M Modi ने कहा? Thank you.
देखिए, कांग्रेस पार्टी के जो नेता है, उनकी जो बयानबाजी है, उनके राहुल गांधी, अभी आप कहेंगे कि राहुल गांधी कौन है, राहुल गांधी वैसे कोई नहीं है, मगर मैनिफेस्टो पर उन्हीं का चित्र छपता है हमारे अध्यक्ष जी के साथ। तो इसलिए राहुल गांधी जो बोलते हैं उसको हम गंभीरता से लेने की कोशिश करते हैं। यद्यपि कई लोग उसको सिरे से खारिज करते हैं, मगर हम तो गंभीरता से लेते हैं, क्योंकि वही उनके कुलदीपक है, वही भविष्य बनाने वाले। तो उन्होंने रीडिस्ट्रीब्यूशन की बात कई बार की है और उनके घोषणा पत्र में भी इसके बारे में इन शब्दों में रीडिस्ट्रीब्यूशन का उल्लेख नहीं है, मगर ये तर्क लगाया जा सकता है। और इसलिए जनता के मन में जो आशंकाएं हैं, मैं मानता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री ने परिवार प्रमुख के नाते उसी को उद्गार दिया है।
विनय जी, विनय जी, दो
पूरा देश तो कहता है, आप बीजेपी बीजेपी कहती है कि राहुल गांधी को कोई सीरियस नहीं लेता, और आप कह रहे हैं कि आप राहुल गांधी को सीरियस ले रहे हैं।
नहीं नहीं, क्योंकि उन्होंने लिया है ना, उन्होंने अपने घोषणा पत्र के ऊपर उन्हीं का चित्र छापा है, वो पार्टी के कोई पदाधिकारी तो है नहीं मेरी जानकारी में, तो वो गंभीरता से लेते हैं, ये मैं कह रहा हूं। बताइए।
जी विनय जी, मैं जोधपुर।